नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं News18, मैं आपके साथ विनय अग्निहोत्री। आज हमारे साथ जुड़ चुके हैं बेहद खास मेहमान स्वायत्त रोबोट्स के डायरेक्टर। सर बहुत बहुत स्वागत है News18 पर।
जी धन्यवाद मुझे बुलाने।
सबसे पहले तो आपका जो है आप इंट्रोडक्शन आप अपने सर शब्दों में थोड़ा बता दीजिए।
अ, मैं संजीव, मैं फाउंडर स्वायत्त रोबोट्स का फाउंडर हूँ। मैं मतलब हमारी कंपनी ऑटोनॉमस ड्राइविंग technology develop कर रही है, मतलब ऐसी technology जो व्हीकल्स को ड्राइवरलेस बनाते हैं। एंड uh, मैंने बीटेक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग आईआईटी रुड़की से किया है 2011 में। उसके बाद एक साल मैं इसराइल में था, जहाँ पे मैं motion planning and decision making algorithm, ऐसे एल्गोरिथम जो कि व्हीकल को, व्हीकल का बिहेवियर प्लान करते हैं कि उसको कैसे चलना है रोड पे, मैं उस पर रिसर्च कर रहा था। 2012 से 14 मैं कनाडा में था, जहाँ पे मैं कंप्यूटिंग साइंस में एमएस कर रहा था। एंड uh, 2014 में मेरा admission university of Massachusetts Amherst के computer science computer science PhD program में हो गया था। बट पीएचडी पीएचडी के लिए जाने की जगह मैं भारत वापस आ गया और 2015 से अपनी कंपनी स्वायत्त रोबोट्स स्टार्ट कर दी। एंड uh, आज हमारी कंपनी मतलब ऑटोनॉमस ड्राइविंग technology डेवलप करी है जो कि भारत की रोड पे ऑटोनॉमस व्हीकल्स को चलने लायक बना रहे हैं।
सर ये जो स्वायत्त रोबोट्स करके आपकी कंपनी है कैसे वर्क करती है, थोड़ा इसको डिटेल से बताएँगे। और आप सोसाइटी में भी क्या मैसेज देना चाहते हैं, आने वाले समय में क्या जो गाड़ियाँ हमारी कार्स वगैरह हैं क्या रोबोट्स चलाएँगे?
जी, जैसे मैं आपको बताता हूँ ऑटोनॉमस व्हीकल फंक्शन कैसे करती है। सो, हमारी जो कंपनी का जो प्राइमरी फोकस है वो ऑटोनॉमस ड्राइविंग technology डेवलप करना है। मतलब हम लोग वो एआई सॉफ्टवेयर बना रहे हैं जो कि किसी भी व्हीकल को भारत जैसे टफ कॉम्प्लेक्स ट्रैफिक और इंस्ट्रक्शन एनवायरनमेंट्स में भी एक फुली फंक्शनल चलने लायक सेफ और कॉस्ट इफेक्टिव और स्केलेबल बना दे। सो ऑटोनॉमस व्हीकल में जैसे सेंसर्स होते हैं, कैमरास, लिडार्स, रेडार्स, जो कि व्हीकल को विजुअल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं उसके आसपास एनवायरनमेंट क्या है। सो जो एल्गोरिथम्स उस डेटा को प्रोसेस करके एक कंटेक्चुअल अंडरस्टैंडिंग बिल्ड करते हैं एनवायरनमेंट की, उन्हें हम परसेप्शन एल्गोरिथम्स बोलते हैं। ऑटोनॉमस व्हीकल को जैसे हमें मैप्स की ज़रूरत पड़ती है, वैसे ऑटोनॉमस व्हीकल को हाई डेफिनेशन है, हाई फिडिलिटी मैप्स की ज़रूरत पड़ती है। एंड फिर आपके मोशन प्लानिंग और डिसीजन मेकिंग या बिहेवियर प्लानिंग एल्गोरिथम होते हैं जो कि ऑटोनॉमस व्हीकल को बताते हैं कि उसको रोड पे एक बार एक बार आपको पता चल गया कि आसपास क्या है, आपको कहाँ जाना है, आप कहाँ पर हैं, तो फिर वो एल्गोरिथम ये डिसाइड करते हैं कि व्हीकल कैसा बिहेव करेगी रोड पे गिवन उसका जो ट्रैफिक, आसपास का ट्रैफिक सिनेरियो है। सो हमारी कंपनी इन तीनों ही फ्रंट में रिसर्च करके उस तरह के एल्गोरिथम्स डेवलप कर रही है जो कि बहुत केओटिक ट्रैफिक डायनामिक्स से भी नेगोशिएट कर ले। जैसे आपका भारत का जो ट्रैफिक है वो बहुत कॉम्प्लेक्स है, सो उस तरह के ट्रैफिक प्लस जो भारत का जो एनवायरनमेंट है बहुत ही ज़्यादा अनस्ट्रक्चर्ड है। सो हम लोग का फोकस है कि अगर आप इतने अनस्ट्रक्चर्ड और इतने क्योटिक ट्रैफिक एनवायरनमेंट सिनेरियो में अगर इस technology सक्सेसफुल कर सकते हैं, सो technology का ग्लोबल ग्लोबल एप्लीकेशन होगा। सो uh, यही हमारा अभी फोकस है। एंड आने वाले समय में जैसे आपने बोला फ्यूचर क्या है कि uh, मतलब क्या रोबोट्स चलाएंगे, सो डेफिनेटली हम लोग technology विकसित करना, हमारा गोल ये है कि uh, 2030 तक ये फाइव प्लस ट्रिलियन डॉलर का मार्केट होने वाला है। और हमारा जो एम्बिशन है वो ये है कि 2030 तक हम लोग एक वर्ल्ड की एक मेजर ऑटोनॉमस ड्राइविंग कंपनी के रूप में उभर कर आएँ and more than twenty more than twenty five to thirty percent market को कैप्चर करें। और आने वाले समय में नहीं, जैसे कि आपने देखा होगा हमारी गाड़ी आज भोपाल के ट्रैफिक में और off road and last mile autonomy campus हर जगह ऑटोनॉमस ही चल रही है। सो, बहुत जल्दी मतलब आपको ऑटोनॉमस व्हीकल मतलब दिन में, रात में और हर समय भारत की सड़कों पे चलते हुए दिखाई देंगी।
एक सवाल ये भी बनता है कि जब स्वायत्त रोबोट्स की आप जब इसको स्टार्टिंग किया था आपने, तो कितने रुपए से आपने इस कंपनी को स्टार्टेड किया था और उस समय आपका जो है फैमिली का कितना बड़ा योगदान रहा, या जो आप जिस समय आप बीटेक कर रहे थे तो जो आपके प्रोफेसर थे तो कितना बड़ा उनका योगदान रहा आपके इस मुकाम तक?
जैसे जब मैं भारत वापस आया था, मतलब जैसे मैंने B tech electrical engineering I T I T दो हज़ार ग्यारह में किया है एंड उसके बाद मैं इसराइल में था, फिर कनाडा में था, जैसे आपको बताया। सो जब मैं भारत वापस आया था 2015 में, तो हम लोग मतलब uh, 2015 से 2021 तक बूट स्ट्रैप थी, मतलब मैं लगभग मैंने खुद का 80 लाख रुपीस का इन्वेस्टमेंट किया था इनिशियल कंपनी को इस्टेब्लिश करने के लिए और ऑटोनॉमस ड्राइविंग technology का एक प्रोटोटाइप डेवलप करने के लिए। डेफिनेटली इसमें फैमिली का बहुत मेजर कंट्रीब्यूशन रहा है, क्योंकि uh, मतलब फैमिली ने कभी नहीं बोला कि मैंने कभी जॉब नहीं किया, uh, तो फैमिली ने कभी उसके लिए प्रेशर भी नहीं किया। जैसे मैं आपको बताया मेरा पीएचडी में एडमिशन हो गया था, फैमिली का बस इतना था कि आप इंडिया वापस आ जाओ, यहाँ पे आके कुछ भी करो, फ़र्क नहीं पड़ता, बस इंडिया आ जाओ। सो मैं इंडिया वापस आ गया एंड um, तब से ये मतलब स्टार्ट करी। जैसे मैंने आपको बताया कि uh, मतलब मेरा जो गोल था ऑटोनॉमस ड्राइविंग का, जब मैं फोर्थ सेमेस्टर अंडर ग्रेड में था तभी से गोल बन गया था कि uh, मुझे इस तरह की technology डेवलप करनी है जो भारत जैसे टफ ट्रैफिक और एनवायरनमेंट सिनेरियो में ऑटोनॉमस ड्राइविंग व्हीकल्स को एनेबल करे। डिफरेंट व्हीकल प्लेटफॉर्म है, महिंद्रा बोलेरो, थार और टोयोटा फॉर्च्यूनर। सो अभी हम लोग मतलब एक पैसेंजर सेगमेंट में जो व्हीकल होते हैं उन पर हम लोग वर्क कर रहे हैं, बट हमारी जो technology वो जनरली एप्लीकेबल है, ना कि जस्ट ट्रक्स और ट्रैक्टर्स में, बल्कि ये अगर आप मिलिट्री एप्लीकेशन की बात करें तो ये इंक्लूडिंग ऑटोनॉमस टैंक्स बनाने में काफ़ी काफ़ी सॉर्ट ऑफ एक मतलब बहुत अहम भूमिका निभा सकती है। फॉर एग्जांपल जैसे हमारी गाड़ी अभी हमने बहुत रिसेंटली जनवरी और अप्रैल के महीने में off road autonomous driving technology test किया है। Off road autonomous driving technology का direct off road autonomous driving technology का direct use case defence application में। सो so, um, हम लोग ऑलरेडी उस लेवल तक इस technology को ले जा चुके हैं जहाँ पे ऑटोनॉमस बॉर्डर पेट्रोलिंग के लिए technology मतलब ऑलरेडी सक्सेस ऑलरेडी प्रूवन है। और ये फ़र्क नहीं पड़ता कि आप किस व्हीकल में ट्रक या आप फोर व्हील किसी भी व्हीकल में इसको लगा सकते हैं। अभी हमारी कंपनी का टू व्हील सेगमेंट में फोकस नहीं है। um, क्योंकि अभी हम लोग केवल फोर व्हील सेगमेंट में ही सॉर्ट ऑफ फोकस कर रहे हैं।
क्या आर्मी को लेकर भी जो आर्मी के जो ट्रक होते हैं, बसेस होते हैं, उसके बारे में आपने क्या सोचा कि जो है रोबोट्स उनकी भी गाड़ियाँ चलाएँ?
श्योर, जैसे कि आप जानते हैं मतलब हर साल मतलब हंड्रेड्स ऑफ सोल्जर्स मतलब मतलब जैसे कि आप जानते हैं मतलब हर साल मतलब हंड्रेड्स ऑफ सोल्जर्स शहीद होते हैं राइट मतलब इंसान एक बार अगर चले जाता है तो कभी वापस नहीं आ सकता। बट ऑटोनॉमस व्हीकल मतलब आप इन व्हीकल्स को एज ए टूल यूज़ कर सकते हैं उन उन सेक्टर्स में डिप्लॉय करने के लिए जो कि बहुत मतलब सॉर्ट ऑफ प्रोन टू मतलब अटैक्स हैं। और इस technology का यूज़ केस आप मतलब जैसे मैंने बोला बॉर्डर पेट्रोलिंग में आप कर सकते हैं autonomous border patrolling autonomous tanks बनाने में ना कि जिनमें केवल डिफेंसिव कैपेबिलिटी हो बल्कि ऑफेंसिव कैपेबिलिटी हो ताकि वो मतलब कुछ थ्रेट या किसी मैलिशियस एक्टिविटी के अगेंस्ट एक्शन भी ले सके। इसका यूज़ आप आप आर्मी के ट्रक्स में भी कर सकते हैं जहाँ पे उनके पास एक कंटेक्चुअल अंडर जैसे मतलब किसी भी किसी भी आ, किसी भी आ, किसी भी चीज़ को पॉइंट ए से पॉइंट बी तक पहुँचाने में जो आर्मी के ट्रक्स जब जाते हैं मतलब डेंजर जोन से तो वहाँ पे बहुत प्रोन टू अटैक्स होते हैं वो। सो, वहाँ पे आप इस technology का यूज़ कर सकते हैं ताकि ऐसे जो जो एरियाज़ हैं वहाँ पे इंसान को ना जाना पड़े। सो डेफिनेटली एक बहुत मेजर यूज़ केस है। प्लस हमारी जो कंपनी वो जनरलाइज्ड एआई मतलब अपार्ट फ्रॉम मतलब ऑटोनॉमस ड्राइविंग एक जनरलाइज एआई technology भी वर्क करे जहाँ पे इस technology का यूज़ केस ड्रोन्स में भी है राइट सो आप अगर आप ऑन एंड अगर आप ग्राउंड और और एरियल रोबोटिक्स को कंबाइन कर दें सो आपके पास एक बहुत मतलब एक इम्पैक्टफुल technology होगी जो कि मतलब वर्ल्ड की जैसे अभी हम देख रहे हैं मतलब भारत मतलब मोस्टली technology इंपोर्ट करता है राइट हम लोग technology के माध्यम से मतलब exporter of like defence equipment and defence vehicles and defence technology मतलब वो कंट्री बन सकते हैं जो कि डिफेंस technology एक्सपोर्ट करती है ना कि इंपोर्ट करती है।
फंडिंग की बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं, तो ये आप, आपने कैसे मैनेज किया?
तो जैसे कि आप जानते हैं आपका पिछले सवाल का ही मैंने आंसर दिया था कि जब मैं भारत वापस आया था तो हमारे पास फंडिंग नहीं थी और मतलब मैंने इनिशियल एटी लाख रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट किया था।
और 2015 से 21 तक हमें फंडिंग नहीं मिली थी। तो ये एक बूट स्ट्रैप स्टार्ट होता क्योंकि हमारा जो स्टार्टअप है बहुत आर एन डी के एरिया में राइट सो भारत में आर एन डी में थोड़ा इन्वेस्टमेंट उतना नहीं होता है। सो, हमें जो पहली फंडिंग मिली है वो यूनाइटेड स्टेट्स के इन्वेस्टर्स से मिली है जिन्होंने हमारी कंपनी में थ्री मिलियन डॉलर इन्वेस्ट किया जो कि भारतीय रुपए में साढ़े बाईस करोड़ रुपए की फंडिंग है। और हमारी कंपनी का जो वैल्यूएशन है सेवेंटी फाइव मिलियन डॉलर मतलब पाँच सौ तिरपन करोड़ रुपए जो कि भारत की हिस्ट्री में आज तक इतने बड़े वैल्यूएशन पे किसी भी स्टार्टअप का सीड फंडिंग नहीं हुआ है। मतलब अनलेस आप सीरियल एंटरप्रेन्योर तो बात अलग है बट फ़र्स्ट टाइम एंटरप्रेन्योर के लिए मतलब इतना बड़ा सीड इन्वेस्टमेंट का वैल्यूएशन ये भी एक सो ये दिखा रहा है कि हमारी technology किस हद तक मतलब पहुँच चुकी है, कितना रोबस्ट है और वो फंडिंग मिलने के पहले ऑलरेडी हमारे पास 62.5 मिलियन डॉलर्स का एक्विजिशन ऑफ़र था मतलब 475 करोड़ रुपीस का एक्विजिशन ऑफ़र था जो कि मैंने डिनाई कर दिया था। उस पॉइंट पे जब हमारी कंपनी के पास कोई फंडिंग नहीं थी।
आखिरी सवाल ये है कि जो है स्वायत्त रोबोट्स को लेकर आगे आगे के क्या प्लान्स हैं?
जी डेफिनेटली ऐसे हमारी कंपनी का ग्लोबल एम्बिशन है। ग्लोबली मतलब ये जैसे कि स्टार्टिंग पॉइंट है अभी तो। एंड uh, हम लोग का ग्लोबल एम्बिशन है कि 2030 तक जब ये इंडस्ट्री फाइव प्लस ट्रिलियन डॉलर की होने वाली है तब तक हमारे ग्लोबल प्रेजेंस हो इंक्लूडिंग जो भी भारत में बड़े से बड़े ओ है, विदेशी ओ है, उनसे हमारा कहीं ना कहीं कोलैबोरेशन का भी डिस्कशन चल रहा है इंक्लूडिंग कुछ मेजर यूरोपियन जो आपकी ऑटोमोटिव कंपनीज़ होती हैं, उनसे हमने पहले पी भी उठाए सो हमारी technology क्योंकि आप ये जो प्रॉब्लम पे जो हम वर्क करें बहुत R N D intensive problem है। और ये सोल्यूशन डेवलप करना एक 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 बहुत एक बहुत टाइम कंज्यूमिंग बहुत रिसोर्स इंटेंसिव बहुत लाइक मैथमेटिकली बहुत कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम है। सो, हम जो technology विकसित कर रहे हैं मतलब जैसे आप भारत का अगर रोड लें कि कोई भी कुछ भी कहीं भी कर सकता है राइट सो प्रेडिक्ट करना कि ये इंसान या कोई व्हीकल क्या करने वाला है बहुत टफ प्रॉब्लम है। अगर आप यहाँ पे इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं तो ये ना कि केवल भारत में एप्लीकेबल है बल्कि globally autonomous driving technology autonomous vehicles को सेफ़ बना देगा। सो, हमारा जो एम्बिशन है वो ग्लोबल है मतलब नॉर्थ अमेरिका और यूरोप एक one of the major sort of market है एंड डेफिनेटली हम वहाँ तक ज़रूर पहुँचेंगे।
आखिरी सवाल एक और बनता है कि इसमें क्या क्या चैलेंजेस आए जो है आप रोबोट्स बनाने में, इसके बारे में कुछ बताएँगे?
जी सबसे बड़ा चैलेंज तो फंडिंग था। जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग की जो हमारी जो कंपनी है वो कि ना ना कि केवल इकलौती है भारत की पहली कंपनी है बल्कि अगर आप देखेंगे कि ऑटोनॉमस व्हीकल्स में से एक लिडार एक सेंसर लगता है राइट जब मैं भारत वापस आया था तो जो लिडार सेंसर होता है राइट उसका cost usually seventy five to eighty lakh rupees हुआ करता था।
और हमारी पूरी कंपनी के पास फंडिंग ही लाइक जब स्टार्ट करें तो एटी लाख सो डेफिनेटली आप पूरा इन्वेस्टमेंट एक सेंसर पे तो नहीं करेंगे। सो एक सबसे बड़ा चैलेंज आया था कि विदाउट लिडार आप कैसे ऑटोनॉमस ड्राइविंग को एनेबल करेंगे। सो लिडार आपका एक सेंसर होता है जो कि लेज़र एमिट करता है और रिफ्लेक्ट होकर जब वो वापस आए तो आपको एनवायरनमेंट का एक पूरा थ्री डी मैप दिखाई देता है। सो उससे क्या है परसेप्शन एल्गोरिथम्स बिल्ड करना बहुत ईजी हो जाता है। अगर आप कैमरा लेंगे तो कैमरे केवल टू डी इन्फॉर्मेशन होता है। सो द क्वेश्चन इज़ कि आप इन्फर कैसे करेंगे लाइक थ्री डी इन्फॉर्मेशन आप कैसे कंटेक्चुअल अंडरस्टैंडिंग बिल्ड करेंगे एनवायरनमेंट की गिवन आपके पास लिडार सेंसर नहीं है। सो, जब मैं भारत वापस आया था तो ये मेरे डोमेन और एक्सपर्टीज से बाहर था बट अगेन लाइक इस प्रॉब्लम में रिसर्च करके लाइक हम लोग ने मतलब जैसे आप देखेंगे हमारे डेमो 2016, 17 और 18 में हमने जो भी डेमो किए हैं चाहे कॉलोनी कैंपस एनवायरनमेंट या भारत के हाईवे पे वो सब केवल ऑफ़ द शेल्फ कैमरे से किए हैं। मतलब और ये भी अपने आप में बहुत बड़ा अचीवमेंट है। जैसे आप आप देख रहे हैं कि टेस्ला जो कंपनी है राइट उनका एक एम्बिशन है कि केवल कैमरे से ही वो सब कुछ मतलब ऑटोनॉमस ड्राइविंग को एनेबल ऑटोनॉमस व्हीकल्स को एनेबल करेंगे। आप ये बोल सकते हैं कि हमारी ठीक है टेस्ला से मे भी पहले नहीं but on an equal footing मतलब we are one of the first to showcase कि मतलब जो आपके ऑटोनॉमस ऑटोनॉमस व्हीकल है वो विदाउट लिडार फुली ऑपरेशनल हो सकती है बहुत कॉम्प्लेक्स ट्रैफ़िक डायनामिक्स में। जैसे हमने नवंबर पंद्रह नवंबर 2017 को एक डेमो किया था। वो डेमो भी बहुत खास है मतलब जैसे आपने सुना होगा डीप माइंड ओपन ए आई जिन्होंने चैट जीपीटी मतलब बनाया है मतलब जी सो आप देख रहे हैं ये कुछ कंपनीज़ है वर्ल्ड में जो कि री एक एक एरिया होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जहाँ पे ये लोग वर्क करते हैं और ऐसे एल्गोरिथम्स विकसित करते हैं जो कि ह्यूमंस को मतलब गेम्स जैसे गेम ऑफ़ गो चेस में बीट करते हैं या चैट जीपीटी का एग्जांपल देख सकते हैं बहुत revolution kind of technology so in technology का जो बैकबोन है वो री लर्निंग में। सो, मेरा जो प्राइमरी रिसर्च एरिया रहा है अंडर ग्रेड से वो री लर्निंग और मोशन प्लानिंग रहा है। सो, हमने पंद्रह नवंबर दो हज़ार सत्रह को जो डेमो किया था हमारे मतलब जहाँ पे हम रहते थे कॉलोनी में उसी कॉलोनी बहुत कॉम्प्लेक्स और बहुत टाइट एनवायरनमेंट में ऑटोनॉमस व्हीकल को एनेबल किया था just using two off the shelf cameras and ये जो जो इसके बिहाइंड जो technology थी वो फुली बेस्ड ऑन री वो फुली री लर्निंग पे बेस्ड थी राइट सो हम लोग आप ये बोल सकते हैं मतलब दुनिया की पहले ऐसी कंपनी जिन्होंने इस स्केल पे री लर्निंग का एप्लीकेशन ऑटोनॉमस ड्राइविंग के कॉन्टेक्स्ट में दिखाया है।
ये सॉफ्टवेयर आप यहीं पर भी बनाते हैं या फिर किसी से और से बनवाते हैं?
<laughs> श्योर जैसे आपको पता है हमारी कंपनी are N D company है सो हम लोग सब कुछ हमारी कंपनी का वर्क ही है वो उस तरह के एल्गोरिथम्स इन्वेंट करना। हम लोग कुछ भी बाहर से नहीं क्योंकि ऑटोनॉमस ड्राइविंग एक इतना कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम स्टेटमेंट है कि एग्जिस्टिंग technology इसको सॉल्व ही नहीं कर सकती। और जो भी स्टार्टअप जो भी कंपनी एग्जिस्टिंग सॉफ्टवेयर पर रिलाई कर रहे हैं they are doomed right already सो, हम लोग ऐसे एल्गोरिथम इन्वेंट कर रहे हैं जो कि भारत जैसे टफ ट्रैफिक को निगोशिएट कर सके और जहाँ पे अनस्ट्रक्चर्डनेस है एनवायरनमेंट में उसके होते हुए भी एक कंटेक्चुअल अंडरस्टैंडिंग ऑटोनॉमस व्हीकल के लिए as less compute power as possible use करते हुए मतलब वो कंटेक्चुअल अंडरस्टैंडिंग बिल्ड करें। हमारी कंपनी की एक और खासियत है कि जैसे ऑटोनॉमस व्हीकल का मैं आपने बोला था कि high definition high fidelity maps की ज़रूरत होती है। हम लोग दुनिया की one of the four companies है जिनके पास एक कैपेबिलिटी है without requiring high definition high fidelity maps autonomous vehicle को मतलब चलने लायक बनाते हैं using just the G P S maps of the environment. दुनिया में बस चार ही ऐसी कंपनी जिनके पास ये कैपेबिलिटी है इस टाइम पे और हम उनमें से एक कंपनी है। जहाँ तक ऑटोनॉमस व्हीकल वर्क कैसे करता है, जैसे मैंने आपको बोला कि ऑटोनॉमस व्हीकल में बहुत सारे सेंसर, विजुअल सेंसर होते हैं और भी अदर सेंसर्स होते हैं जो कि एक visual perception, visual data provide करते हैं। फिर जो एल्गोरिथम जो उसको प्रोसेस करते हैं, परसेप्शन एल्गोरिथम होते हैं। सो एल्गोरिथम बिल्ड करते हैं व्हीकल का आसपास का एनवायरनमेंट उसके लिए कि आसपास का एनवायरनमेंट क्या है। फिर लोकलाइजेशन एल्गोरिथम जो मतलब जो जो जो, जो मतलब रेगुलर जो ट्रांसलेशन technology वो लोकलाइजेशन पे भी डिपेंड करती है। सो वहाँ पे लोकलाइजेशन एल्गोरिथम भी बताते हैं कि व्हीकल एग्जैक्टली प्लैनेट अर्थ में कहाँ पर है। जब आपको ये पता चले आपके पास आसपास कहाँ पर आप आपके आसपास क्या और कहाँ पर है, तो फिर जो बिहेवियर और जो मोशन प्लानिंग एल्गोरिथम होते हैं वो डिसाइड करते हैं कि व्हीकल को कैसे फंक्शन करना है रोड पे। हमारी जो कंपनी है वो इन इन तीनों फ्रंट्स पे बहुत इनोवेटिव technology और एल्गोरिथम्स डेवलप कर रही है जो कि इसको बहुत ज़्यादा स्केलेबल, लेस पावर कंज्यूमिंग और कॉस्ट इफेक्टिव बनाते हैं। इंक्लूडिंग जो हमारा जो प्राइमरी फोकस है वो सेफ्टी रिजॉल्व करना है। अगर आप पूछेंगे हम वो कैसे करें तो आप जैसे अगर आपको किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करना है तो आप सबसे चैलेंजिंग सिनेरियो में चले जाइए जहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व ही नहीं हो सकता या बहुत टफ है अकॉर्डिंग टू मतलब जो आपका प्री कंसीव जो नोशन होता है जनरली किसी भी technology फील्ड में कि ये बहुत चैलेंज मतलब यहाँ पे तो हो ही नहीं सकता। ऐसे भारत में लोगों का ये सोचना है कि यहाँ पे तो चल ही नहीं सकती। सो आप देख रहे हैं पिछले पाँच छः साल से हम डायरेक्टली ऑटोनॉमस व्हीकल को भारत के ट्रैफिक में चला रहे हैं। सो ये हमारे एक प्रूव करने का तरीका है कि हमारी जो technology है बहुत superior compare to the rest of the contemporary technologies that exist anywhere in the world.
Thank you so much news eighteen से बात करने के लिए।
Thank you so much for having me here.